नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों आज जो हमारा टॉपिक है ये बहुत यूनिक टॉपिक है, बहुत स्पेशल टॉपिक है और सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा यूनिक होने वाला है। इसका रीज़न ये है कि यह करंट अफेयर प्लस स्टैटिक दोनों का ही एक कॉम्बो पैक है और जो आपकी आगामी परीक्षाओं में आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक हैं जो हमारी प्रत्येक परीक्षा में हमारे लिए डाउट क्रिएट करते हैं और उन्हीं डाउट को निकालने के लिए और आपको आसानी से आंसर ढूंढने के लिए हम जो है आपके सामने इस टॉपिक को लेकर आए हैं। और ये हमारा टॉपिक है, देखिए बाईसवां सी एस ओ शिखर सम्मेलन। पहले हम समझ लेते हैं बाईसवां और तेईसवां, क्योंकि फिर हम सी एस ओ के बारे में पढ़ेंगे, सॉरी SCO के बारे में पढ़ेंगे कि SCO क्या है। ठीक है, इसे कहते हैं शंघाई सहयोग संगठन, यानी कि Shanghai corporation organisation, cooperative organisation. ठीक है, तो हम इसे SCO शिखर सम्मेलन के नाम से जानते हैं, शंघाई सहयोग संगठन इसे हिंदी में कहते हैं। तो हम शुरू करते हैं इसी को कि क्या इतना यूनिक है। यहाँ प्रत्येक परीक्षा में जो है यहाँ से चांसेस बन जाते हैं क्वेश्चन के आने के, और ये बहुत ही यूनिक क्वेश्चन है। ठीक है, यहाँ से स्टैटिक से भी क्वेश्चन आता है जो ओल्ड होता है, और प्लस जो इसका करंट अफेयर बनता है वहाँ से भी ये क्वेश्चन बनते हैं आपको। तो ये आपकी पाँच मिनट की क्लास रहेगी और पाँच सात मिनट में जो है आप इसका बहुत ज़्यादा जो है निचोड़ सीख लोगे। और फिर शायद एक दो बार अगर क्लास देख लेंगे आप, एक दो बार वीडियो देख लेंगे, तो फिर उसके बाद में कभी भी आप अपने माइंड से इस चीज़ को निकाल नहीं सकते, ये गारंटी है। ठीक है, तो मेरे बच्चों देखो क्या है बाईसवां SCO शिखर सम्मेलन। SCO शिखर सम्मेलन 2022 में, तो 22 से 22 ऐसे क्रम याद रह जाएगा। समरकंद उज्बेकिस्तान में, कहाँ पर हुआ है? समरकंद उज्बेकिस्तान में। थोड़ा सा पुराना भी याद रखना चाहिए जिससे कि हमको जो है पता चल जाए क्या है, क्योंकि अभी तेईसवां तो होना है। तो तेईसवां शिखर सम्मेलन जो है, तेईसवां SCO शिखर सम्मेलन 2023 में होगा, और कहाँ होगा? ये भारत में होगा। ठीक है भाई, ये कहाँ होगा? भारत में होगा। अगर मैं बात बताऊँ आपको तो वर्तमान में जो है भारत SCO राष्ट्रीय अध्यक्षों की परिषद का अध्यक्ष भी है। ठीक है, और ये पहली बार है, पहली बार ऐसा हुआ है कि SCO की अध्यक्षता भारत को मिली है। जब से सदस्य बना है, जब से पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत को जो है SCO की सदस्यता मिली है। चलिए बात करते हैं बाईसवें सम्मेलन की, जो हमारा हुआ है 2022 में। इसकी मुख्य बातें, खास बातें क्या हुई हैं, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। देखिए, ईरान को स्थायी सदस्य का दर्जा दे दिया है।
तो अब ये नौ सदस्य हो चुके हैं, आठ की जगह कितने हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे। मालदीव को संवाद भागीदार का दर्जा दे दिया गया और उसी के साथ साथ बहरीन, कुवैत और यूएई और म्यांमार, यानी कि बहरीन, कुवैत, यूएई और म्यांमार को भी संवाद भागीदार का दर्जा दे दिया गया है, जो हमारे बातचीत करने में हमारे भागीदार होंगे। यहाँ सबसे जो बढ़िया क्वेश्चन है, जो मोस्ट क्वेश्चन बनेगा, वो आपका क्वेश्चन बनेगा ये, पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी SCO ने किसे घोषित किया है? तो वो किया गया है वाराणसी को। भारत की वाराणसी को पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया है और ऐसा नामित होने वाला पहला शहर बना है। वाराणसी पहला ऐसा शहर बना है ऐसा नामित होने वाला। ठीक है भाई, इतनी जानकारी तो अभी तक समझ लो। बाईसवां SCO शिखर सम्मेलन समरकंद उज्बेकिस्तान में, तेईसवां SCO शिखर सम्मेलन 2023 भारत में, पहली बार इसको अध्यक्षता मिल रही है। वर्तमान में भारत SCO राष्ट्रीय अध्यक्षों की परिषद का अध्यक्ष है। बाईसवें सम्मेलन की खास बातें क्या है? ईरान को स्थायी दर्जा दे दिया गया है, मालदीव को संवाद भागीदार का दर्जा दिया है, बहरीन, कुवैत, यूएई तथा म्यांमार को भी पर्यटन एवं सॉरी दर्जा दे दिया गया है और SCO ने पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी वाराणसी को नामित किया है और ये पहला शहर है। इसके बाद में अगर हम बात करें तो भारत की मेज़बानी में 17 से 18 मार्च 2023 को वाराणसी में SCO पर्यटन मंत्रियों की बैठक की जाए की गई। कहाँ पर की गई? मंत्री बैठक की। इसका मतलब 2023 में इस बैठक को कर दिया गया है। ठीक है भाई, तो ये हमारी बात समझ में आ चुकी है कि हम तेईस में फोकस करेंगे। भारत सितंबर 2022 से सितंबर 2023 तक जो है SCO की अध्यक्षता करेगा। तो ये तो था करंट का कुछ मैटर कि करंट में क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं SCO से। अब बात करते हैं हम इसमें कि जो स्टैटिक है, इसका पुराना ओल्ड है, उसमें हम थोड़ा सा जान लेते हैं क्या है, कब इसकी स्थापना हुई है और इसमें कितने सदस्य संवाद हैं, कितने पर्यवेक्षक सदस्य हैं और कितने स्थायी सदस्य हैं। ठीक है भाई, अब इस पर बात कर लेते हैं हम जो इसका पुराना है, ठीक है, जो ओल्ड है। ठीक है भाई, तो अब जो है, अब हम समझेंगे क्या आपका CSO। ठीक है भाई, चलिए सॉरी SCO, तो इसे हम कह सकते हैं शंघाई सहयोग संगठन, हम इसे बोलते हैं SCO। ठीक है भाई, यह जो है ना आठ सदस्यीय, कितना, आठ सदस्यीय, आठ सदस्यीय बहुपक्षीय संगठन है, बहुपक्षीय, बहुपक्षीय संगठन है।
बहुपक्षीय संगठन है। और इसकी स्थापना की अगर हम बात करें, इसकी स्थापना की बात करें तो 15 जून, कब? 15 जून 2001 को की गई थी। और कहाँ पर की गई थी? कहाँ पर की गई थी? संघई, संघई और चीन में की गई थी, संघई चीन में की गई थी। ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं इसके सदस्य कौन कौन से हैं, इसके सदस्य कौन से हैं, तो पहला सदस्य याद रखो आप चीन, दूसरा सदस्य याद रखो आप यहाँ से भारत, तीसरा सदस्य याद रखो आप रूस, चौथा सदस्य याद रखो पाकिस्तान, पाकिस्तान, पांचवा सदस्य याद रखो कजाकिस्तान, कजाकिस्तान, छठा किर्गिस्तान, किर्गिस्तान, सातवां आप तजाकिस्तान, तजाकिस्तान, और आठवां जो याद रखोगे वो रखोगे उज्बेकिस्तान। और अभी जो नवा बना है वो बना है ईरान। क्या बना है? नवा ईरान। तो ये अभी घोषणा हुई है इसकी। ठीक है, अब देखो इसमें और क्या है। अगर हम पर्यवेक्षक देखें, पर्यवेक्षक सदस्य, तो इनकी संख्या है चार। पर्यवेक्षक सदस्य जो है इनकी संख्या कितनी है? चार। पहला जो है इसमें वो है आपका अफगानिस्तान, अफगानिस्तान। दूसरा जो है वो इसमें आपका है बेलारूस, बेलारूस। और तीसरा अगर हम यहाँ से देखें तो तीसरा है ईरान। तो अब तो ईरान को पर्यवेक्षक से हटाकर कहाँ बना दिया है? यहाँ। तो अब यहाँ से कट हो जाएगा और यहाँ पर जो हो जाएगा ओके हो जाएगा। ठीक है भाई। और चौथा जो इसमें था वो था मंगोलिया। क्या है? मंगोलिया। तो ये रह गए हैं अब तीन। अब पर्यवेक्षक, अब अब संवाद, संवाद भागीदार, संवाद भागीदार कितने हैं? छः। कितने हैं? छः। ठीक है भाई। अब इनमें कौन कौन से हैं? पहला जो है आपका वो है आर्मेन, आर्मेनिया, आर्मेनिया हो जाएगा। दूसरा जो है कंबोडिया हो जाएगा, कंबोडिया हो जाएगा। तीसरा जो है आपका वो श्रीलंका हो जाएगा, चौथा जो है आपका वह आपका अजरबैजान हो जाएगा, अजरबैजान। और पांचवा जो है आपका वह नेपाल हो जाएगा। और छठा आपका यहाँ से बन जाएगा तुर्किया। क्या हो जाएगा? तुर्की, ये ये बन जाएगा तुर्की। नोट करने वाली बात यह है, इसमें 2005 में भारत कैसा बना था सदस्य? पर्यवेक्षक सदस्य बना था। और आज जो है वो क्या है? स्थायी है। तो हमें ये भी बात अपने माइंड में रख लेनी है। तो ये है पुरानी बात, इसकी एक बार रिवाइज कर लेते हैं। शंघाई सहयोग संगठन SCO कहते हैं, आठ सदस्य बहुपक्षीय संगठन जब इसकी स्थापना हुई थी, अब नौ हो चुके हैं। स्थापना की गई थी पंद्रह जून 2001 को, और कहाँ पर की गई थी? शंघाई चीन में की गई थी भाई। सदस्य कितने? चीन, भारत, रूस, Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Iran. अभी ऐड हुआ है ईरान। पर्यवेक्षक सदस्य की बात करें तो चार, जिसमें सब तीन रह चुके हैं, अफगानिस्तान, बेलारूस और मंगोलिया। ठीक है, इसके सदस्य छः, आर्मेनिया, अजरबैजान, ठीक है, कंबोडिया, नेपाल, श्रीलंका, तुर्की। इस तरीके से जो है हमने आपके करंट के टॉपिक को भी इसमें ऐड किया और जो हमारा ओल्ड पोर्शन है उसको भी हमने यहाँ पर ऐड किया है। तो दोस्तों ऐसी जानकारी पाने के लिए, ऐसी ही स्टैटिक और current affairs को पाने के लिए चैनल से जुड़े रहो और चैनल को सब्सक्राइब करो। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करो और वीडियो सब अगर आपको पसंद आए तो लाइक करो। ठीक है, तो ऐसी जानकारी हम लगातार आपको देते रहेंगे जो current affair plus static के लिए आपके लिए फ़ायदेमंद हो और आपकी परीक्षा में आपके अच्छे नंबर लाने के लिए हेल्पफुल हो। ठीक है, क्योंकि एकदम प्लानिंग के साथ हमको तैयारी करनी है कि किस प्लानिंग से एग्जाम में पेपर बनाता है, उसी प्लानिंग से हमको काम करना है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।